नमस्कार दोस्तों, Ashok Patel के चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लेकर आए हैं एक नई वीडियो के साथ Reliance Jio में IR document कैसे ऑनलाइन अपलोड करते हैं, कैसे ऑनलाइन सबमिट करते हैं और हर एक महीने हम इसको कैसे कितनी इजी तरीके से करते हैं वो आज हम आपको बताने वाले हैं। पहले हम लोग क्या करते थे, हर एक इनवॉइस, जैसे कि हमें एक महीने में 10 इनवॉइस लगाना है तो IR का हमें 10 कॉपी सेट बना के हमें जमा करना पड़ता था। और कोई ज़रूरी नहीं था पहले कि हम हर एक महीने IR submit करें। जिस महीने में हम इनवॉइस लगाते थे उसी महीने में हमें IR submit करना पड़ता था। लेकिन अभी कुछ रूल्स चेंज हो गए हैं Reliance Jio में। उसका मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि IR जो होता है वो हर एक महीने, IR हर एक महीने बनता है। जिसकी भी प्रोपाइटरशिप कंपनी है या प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है वो IR documents हर एक महीने बनता है, उनका CA जो बनाता है वो Reliance Jio में हर एक महीने अब अपलोड करना है। उसमें अभी मैं आपको बरबली कुछ बता देता हूँ, फिर आपको करके दिखाता हूँ कि कैसे अपलोड करते हैं। उसमें जैसे कि हर एक महीने मैं जनवरी महीने का IR मैंने अपलोड कर दिया। अब जनवरी महीने का अपलोड करने के बाद उसमें कौन कौन से वर्क ऑर्डर है उसको हम सेलेक्ट कर लिए, ठीक है। इसके बाद चाहे 10 इनवॉइस लगाएं चाहे 20 इनवॉइस लगाएं, उसमें हमें कोई 10 कॉपी 20 कॉपी हमें IR नहीं लगाना पड़ता, सिर्फ एक बार अपलोड करना पड़ता, वो भी ऑनलाइन। पेपर का खर्चा बहुत बच गया, टाइम का खर्चा बच गया है। आपको ये बार बार नहीं बोलना पड़ेगा कि हमारा IR clear कर दो, आप अपलोड कर दीजिए, वो ऑनलाइन HO जो है ना रिजेक्ट कर देंगे या अप्रूव कर देंगे। अगर रिजेक्ट करेंगे तो रिमार्क डालेंगे कि क्या किस कारण से रिजेक्ट किए हैं, और अगर अप्रूव कर देंगे तो आपको दिख जाएगा। तो आइए हम देखते हैं कि कैसे अपलोड करते हैं और कहाँ से अपलोड करते हैं और कहाँ जाके करते हैं। तो RCM करके एक साइट है, आप वहां भी कर सकते हो, या तो फिर ईबिस का डायरेक्ट पोर्टल आप खोल लीजिए, वहां से भी कर सकते हो आप। ईबिस का पोर्टल हमने अपने डिजिटल इनवॉइस कैसे अपलोड करते हैं, कैसे सर्विस एंट्री करते हैं, उसमें बताया हूँ खोलने के लिए, तो इसमें वैसे सेम रहेगा। अब हमें ईबिस के पोर्टल में RCM कहाँ पे मिलेगा, कैसे IR को डॉक्यूमेंट्स हम अपलोड करेंगे वो हम बताते हैं। ईबिस का पोर्टल जैसे हमारा खुल गया, ईबिस के पोर्टल में देखिए राइट साइड में यहाँ पे एक प्रोफाइल मैनेजमेंट है, उसको आप क्लिक करेंगे। प्रोफाइल मैनेजमेंट को आप क्लिक कीजिए। इसके बाद थोड़ा नेटवर्क का प्रॉब्लम हो सकता है, इसके लिए थोड़ा स्लो चल रहा है, पर देखिए ये प्रोफाइल मैनेजमेंट खुल गया। प्रोफाइल मैनेजमेंट ये लेफ्ट साइड में देखिएगा कि ये बहुत सारी ये JMS है, सप्लायर प्रोफाइल है, स्मॉल है। ये देखिए RCMS, इसको हम क्लिक करेंगे तो इसमें आप देखेंगे Compliance स्टेटस है और Compliance एंट्री है। Compliance स्टेटस और एंट्री मतलब समझ रहे हो ना, स्टेटस मतलब है कि आपने जो एक वेंडर होता है, जो IR upload करने वाला वेंडर होता है, वो उसका कितना महीने का IR upload हो गया है या नहीं हुआ है, रिजेक्ट हुआ है, ये स्टेटस बताएगा। एंट्री मतलब होता है कि आप क्या क्या एंट्री करेंगे, कौन से महीने करेंगे। तो हम आपको आज बताने वाले हैं कि कौन से महीने एंट्री करते कैसे हैं, वो हम बताने वाले हैं। इसलिए हम Compliance एंट्री में जाएंगे। मैं इसलिए एकदम डिटेल में बता रहा हूं ताकि कोई नया पर्सन भी इसको आसानी से सीख सके। Compliance एंट्री में हम गए। Compliance एंट्री में हम जाने के बाद ये देखिए ये खुल गया। अब इसमें क्या है कि कंपनी नेम है, कंपनी नेम का रिलायंस डिजिटल प्लेटफॉर्म है, और लेकिन हमें ये लोकेशन मुंबई दिया रहा है, तो हमें आप कौन से शहर में हैं या कौन से स्टेट में हैं वो आप सेलेक्ट करना है। चाहे आप यूपी में हो या चाहे आप एमपी में हो, सीजी में हो, जिस भी स्टेट में हो स्टेट सेलेक्ट करना है, एकदम नॉर्मल बात है। तो मैं इसका स्टेट सेलेक्ट कर रहा हूँ सीजी छत्तीसगढ़। थोड़ा सा सेलेक्ट जब करेंगे तो थोड़ा टाइम तो लगता ही है, है ना, वो पोर्टल ही ऐसा है कि जिसमें थोड़ा टाइम लगता है, और ये 10 मिनट का काम है, आप इसको इजीली तरीके से आप कर सकते हैं। ये देखिए जैसे मैंने इसको चेंज किया ऑटोमेटिक ये जियो प्रोजेक्ट छत्तीसगढ़ हमारे ले लिया 2020। अभी हमें कौन सा महीने करना है, मैं आपको एक एक ब्रैकेट जो है, एक एक बॉक्स उसका हर एक चीज समझाऊंगा, कौन से बॉक्स में क्या भरना है और कैसे भरना है, आप कहाँ से ढूंढ के भरना है, वो सारी चीज आप प्लीज ध्यान से देखिएगा, हमारी वीडियो को बार बार देखिएगा, जिससे कि आपको ये चीज आने लगे। अब मंथ, जैसे कि हमें कौन से महीने का IR भरना है, IR upload करना है, हमें करना है अगस्त महीने जैसे अपलोड करना है, तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे सितंबर, क्योंकि अगस्त का IR जो होता है हम वो किसी भी महीने का IR हम अगले महीने में भरते हैं। जैसे 1 से लेकर 30 तारीख तक हमारा महीना रहता है तो उसका हम पेमेंट जो होता है, पेमेंट IR मतलब PF SIC, wages register, attendance जो होता है ना, अगले महीना ही हमारा बनता है। तो हम सितंबर यहाँ सेलेक्ट करेंगे इस बॉक्स में, ठीक है। अभी जैसे ये सेलेक्ट हो जाता है, इसके बाद मैं नेक्स्ट बॉक्स में आप आते हैं, बताते हैं। इसमें देखिए अगर हम ये सितंबर कर रहा हूँ तो मतलब ऑटोमेटिक एक अगस्त का ही IR लेगा, ठीक है। अब इसमें स्टेटस में देखिए पेंडिंग विथ वेंडर, मतलब अभी हमने इसका नहीं भरा है, अभी हमें भरना है, ठीक है। इनवर्ड में ये देखिए नंबर ऑफ एम्प्लॉयज मेल, कितने आपके एम्प्लॉय हैं मेल में, ठीक है। आपके IR documents आप रखे हो ऑनलाइन PDF में। अब ये 4-5 चीजें आपको यहाँ दिख रही है। ये एक NA का नॉर्मल कोरा कागज में NA लिख के और उसको PDF बना लीजिए, ये एक नॉर्मल पेज है। बाकी आपके 4 डॉक्यूमेंट्स हैं जो कि IR में लगते हैं। पहला है attendance, wages and bank statement, दूसरा है कंट्रीब्यूशन हिस्टोरी, तीसरा है PF के ऑल डॉक्यूमेंट्स जो होते हैं सारे Esic के पेमेंट रिसिप्ट होता है, ठीक है। 4 डॉक्यूमेंट्स हमें यहाँ अपलोड करना है, बाकी कुछ भी नहीं है, कोई रॉकेट साइंस नहीं, आप कर सकते हैं। तो हमें कितने एम्प्लॉय हैं वो Attendence, wages and bank statement में जाके देखेंगे। ये देखिए मैं आपको खोल के ओपन करके दिखाऊंगा कि कहाँ से क्या भरना है। ये देखिए थोड़ा सा इसको हम बड़ा कर लेते हैं। ये देखिए Attendence है, Attendence में 1 2 3 4, 4 लोगों के नाम है, ठीक है। अभी 4 लोगों में कितनी लेडीज हैं, कितनी फीमेल है, कितने मेल हैं, तो एक फीमेल है, 3 लेडीज हैं, सॉरी एक फीमेल है, 3 मेल है। तो हम यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, number of employee male, male में हमने 3 कर दिया, नंबर एम्प्लॉय ऑफ फीमेल हमारे 1 है, तो ये टोटल ऑफ एम्प्लॉय 4 ऑटोमेटिक आ गया, ठीक है। ये बॉक्स है, नीचे वाले बॉक्स में चले। एक्सक्लूडेड एम्प्लॉयज, एक्सक्लूडेड एम्प्लॉय मतलब क्या होता है वो मैं आपको समझाता हूं, आप प्लीज ध्यान से सुनिएगा। एक्सक्लूडेड एम्प्लॉय होता है कि आजकल आपके पास 10 एम्प्लॉय हैं, अब 10 एम्प्लॉय में से आप कितने का PF SIC भर रहे हैं और कितने का नहीं भर रहे हैं। जैसे कि आपने 6 का PF SIC भर रहे हैं और 4 का नहीं भर रहे हैं, तो इसमें ये लिखना रहेगा कि 4 छूट रहे हैं, एक्सक्लूडेड एम्प्लॉय वो होते हैं, लेकिन हमारे इसमें कोई नहीं छूट रहा है तो इसलिए हम 0 लिख देंगे। अब कंट्रीब्यूशन एम्प्लॉय कितना होते हैं, कंट्रीब्यूशन एम्प्लॉय मतलब जितने लोग आप भर रहे हो वो है 4, ठीक है।
अब हम आते हैं नीचे वाले बॉक्स में। नीचे वाले बॉक्स में क्या है, PF wages, gross wages, ESIC wages और बेसिक wases, ये सारा चीज है। और ये मैं आपको बताता हूँ कि कहाँ से लेना और कैसे लेना, ठीक है। तो अब फिर से IR वाले डॉक्यूमेंट में जाइए। अभी हमने Attendence का काम हो गया, अब PF बोला है, PF को हम खोल लेंगे, ओपन करेंगे इसको। ये देखिए, है ना, आप प्लीज ध्यान से देखिएगा, मैं आपको एक एक चीज ओपन करके बता रहा हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए। कोई भी नया पर्सन अगर IR documents upload करना चाहे तो कर सकता है। PF wases, एक मिनट, wases, हमें wases में आना था, सॉरी wases बोला है, PF wases मतलब Attendence और wases बैंक इंटरेस्ट में एक में है, तो हमें wases में आना था। ये देखिए हमारा है Attendence के बाद हमें wases में आना है, ये wases, ये देखिए। अब इसमें मैं थोड़ा सा आपको बड़ा करके दिखा देता हूँ, जैसे कि आप थोड़ा सा समझ जाएं। हाँ, ज़्यादा बड़ा हो गया, ये देखिए, ठीक है। अब इसमें जो टोटल है वो हर एक एम्प्लॉय के, जैसे कि ये हर 4 एम्प्लॉय हैं, अब 4 एम्प्लॉय के हमारा कितना बेसिक अमाउंट रहता है, जैसे कि ये देखिए हमारा बेसिक ये अमाउंट है और उसका ये टोटल कितना है 26,200, टोटल कितना है 26,200। तो हम यहाँ पे PF wases में वही लिखेंगे 26,200, ग्रॉस wases में भी सेम लिखेंगे 26,200, ESIC wages में सेम लिखेंगे 26,200 और बेसिक wases में भी लिखेंगे 26,200। ये थोड़ा सा आप ध्यान दीजिएगा कि ये सारी चीजें हमारी सेम रहेंगी इस वाली लाइन में, ठीक है। हम wases में जाके सेम रहेंगी और ये नेट wases भी हमारा सेम रहेगा 26,200। ओवर टाइम, आपके एम्प्लॉय कितना ओवर टाइम किया है और कितना आप उसका PF भरे, हम तो नहीं भरे, जीरो लिख देते, आप जो भरे उसको आप लिख लीजिएगा। ESIC member कितने हैं, मतलब PF और ESIC कितने लोगों को भरते हो, जैसे कि मैंने बताया था कि आपके 10 एम्प्लॉय तो 10 के भरते हो, 15 के भरते हो, 4 के भरते हो, 5 के भरते हो, हमने 4 भरा, 4 लिख दिया। नंबर ऑफ एक्चुअल डेज, अब महीने में उन लोग कितने दिन काम किए, आपके Attendence में जो भी होगा वो आप भरिएगा। मैं 26 भरता हूँ, एक ले देके 26 मैं भर दिया। ओवर टाइम आवर्स मैंने 0 भर दिया, कोई नहीं। LWF हमने 0 भर दिया। आपके पास अगर LW labour welfare, LWF का मतलब होता है लेबर वेलफेयर कंट्रीब्यूशन, मैंने 0 भरा क्योंकि मैंने पे किया हूँ। अगर आप पे किए हैं तो उसका आप अमाउंट यहाँ भर दीजिए।
PF contribution, PF contribution जो होता है वो हमारा होता है, कहाँ पे होता है मैं आपको बता देता हूँ, Attendence में ही होता है। सॉरी PF कंट्रीब्यूशन बोला है, PF वाले में, PF वाले फोल्डर में आ जाएंगे और ये आपका PF सबसे लास्ट पेज में चलेगा, पेमेंट कंफर्मेशन रिसिप्ट। PF का जो पेमेंट कंफर्मेशन रिसिप्ट होता है इसमें सबसे बड़ा अमाउंट जो होता है ये आप देख लीजिए कितना है, 631 रुपये, 631 रुपये। Esic contribution कितना होता है वो भी हम आपको बता देते हैं। Esic वाले में हम चले जाते हैं, ये देखिए Esic वाले फोल्डर में हम गए और यहाँ पे देखिए थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ, Esic folder में हम गए और यहाँ पे कितना है 1049 रुपये, ठीक है, ये हम डाल दिए 1049 रुपये, ठीक है। हमारा ये सारा फिलअप हो गया। मैं आशा करता हूँ कि ये जो फिलअप करने वाला चीज़ है आपको समझ में आ गया होगा। अब हमें करना है अपलोड, ठीक है। Compliance डेट हम कर लेते हैं, कोई भी आप एक तारीख लिख लीजिए दूसरे महीने के, जैसे कि मैं तो 5 तारीख ले रहा हूँ, आप 6, 7, 15 तारीख के अंदर कोई तारीख लेना है, ठीक है। मैं सब में 5 5 ले ले रहा हूँ, आप कुछ भी ले सकते हैं 15 तारीख के पहले तक। तो ये मैंने सब में ले लिया। अब रिमार्क में आप जो ये है वो कॉपी कर दीजिए यहाँ पे, ये देखिए, ठीक है। ये नेक्स्ट ड्यू डेट हमें कुछ नहीं लेना है, ऑटोमेटिक ले लेगा। अब हमें क्या करना है इसमें देखिए, पेमेंट ऑफ CS activities है ना, मतलब इसमें हमें क्या करना है, 5 हमें दिया है, मैं आपको बता रहा हूँ क्या क्या। देखिए मैं दूसरे से बताता हूँ, पहले का फिर मैं बताता हूँ। दूसरे में क्या है, verified the contractor has paid wages on a before due to attendance register wages, ये सारी चीज हमें करना है। तो हमें यहाँ पे इसका रिमार्क लिख दिए, इसका रिमार्क कॉपी किए ये वाला और यहाँ पे हम पेस्ट कर दिए, ठीक है। अब ये हम देखते हैं, अपलोड करते हैं। अपलोड करने के लिए कौन से महीने करना है आपको अपलोड, इसको चूज फाइल करेंगे। चूज फाइल करके इसमें Attendence, wases और बैंक स्टेटमेंट हमें करना है। आप जहां भी रखे हैं वहां आप देख लीजिए, मैं रखा हूं IR का एक फोल्डर बना के और मुझे करना है अगस्त का ये Attendence करना है, हमने इसको सेलेक्ट किया और कर दिया ओपन। ठीक है, यहाँ पे हमने एक राइट साइड में देखिए, राइट साइड में एक बॉक्स है, उसको भी क्लिक करना है आपको कि हमने कर दिया। ठीक है, अब आते हैं हम तीसरे में, वेरीफाइड कॉन्ट्रैक्टर। इसमें क्या आता है, employee provident fund provisional, acknowledge challan होता है, है ना, ECR चालान होता है, PF contribution होता है। तो इसमें क्या रहेगा, पूरा PF वाला चीज रहेगा। ठीक है, PF का ऑल डॉक्यूमेंट्स रहेगा। हमने जो जो भी आपको ये रहेगा, चूज फाइल करेंगे, चूज फाइल जैसे हम करेंगे वैसे ही आ गया ये PF का ऑल डॉक्यूमेंट्स। मैंने सारा पहले से ही स्कैन करके कंबाइन कर लिया है PF का डॉक्यूमेंट्स, और आपको हमें सेलेक्ट करना है, है ना, और यहाँ पे ये जो ये टिक कर देना है। ठीक है, चौथे में आएंगे हम ESIC चालान, एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस कॉर्पोरेट। ठीक है, verified that the ECI challan state insurance, है ना, कंट्रीब्यूशन है कि पेमेंट है। ठीक है, पहले हम रिमार्क को कॉपी करके, हम इसको कॉपी करके यहाँ पे हम रिमार्क भर लिए और चूज फाइल कर दिए। ESIC contribution history, ठीक है, हमने ये करके और ये कर दिया हमने क्लिक। अब पांचवा क्या है कि पांचवा भी हमने रिमार्क को ये कॉपी कर दिया, डेट हमने सेलेक्ट कर दिया 5 तारीख को और चूज फाइल कर दिया हमने ESIC payment confirmation. आपको ये समझ में नहीं आ रहा होगा तो आप प्लीज़ हमें कमेंट में बताइएगा, मैं आपको एक बार ये इसको फिर से कैसे अपलोड करते हैं मैं आपको फिर से बताऊंगा। और ये जो होता है ये मैंने NA लिख दिया क्योंकि इसमें पहला जो पेज होता है ना, payment of cess for construction activities, पहला पेज इसलिए मैं आपको बताया नहीं था क्योंकि हमें बाद में बताना था। पहले पेज में हमें सिर्फ कुछ नहीं करना है, NA करना है, एक कोरा कागज, एक सफेद कागज लेके उसमें बड़ा सा NA लिख देना है और उसका PDF बना के, स्कैन करके PDF बना के यहाँ पे अपलोड कर देना है। ये देखिए मैंने इसी से ये बनाया हुआ है, ये देखिए ये बना के इसमें क्लिक कर दिया। मैं आपको PDF पहले आपको दिखा भी देता हूँ कैसे मैंने बनाया है। ये देखिए, ओपन हो जा। ये देखिए, ये हमने NA करके इसका PDF बनाया है और इसको हमें वहाँ अपलोड करना है, ठीक है। काफ़ी चीज़ें मैं आपको बता दिया हूँ। अब एक बार फिर से हम आपको बता देते हैं। दूसरे पेज में हमने क्या इसमें लिखा है, रजिस्टर है ना, Attendence wases हो गया और बैंक स्टेटमेंट हो गया। इसमें हमें दूसरे वाले में ये स्कैन करके हर एक पेपर को एक PDF बना के और अपलोड करना है। तीसरे वाले में फिर से आपको बताते हैं, IR का मैं डॉक्यूमेंट्स आपको बता रहा हूँ। तीसरे वाले में हमें क्या करना है, PF का सारा डॉक्यूमेंट, ESR चालान, ECR acknowledgement है ना, ECR part A part B है ना, PF, ये सारा चीज एक PF का सारा डॉक्यूमेंट्स एक उसमें PDF में स्कैन करके और हमें यहाँ अपलोड करना है। चौथे में क्या होता है, ये हमें PF का कंट्रीब्यूटरी स्टोरेज होता है वो हमें देना है। पांचवे में होता है ESIC का पेमेंट रिसिप्ट हमें यहाँ करना पड़ता है, ठीक है। अब ये हमारा सारा चीज हो गया, ये हम सारा यहाँ पे बॉक्स जो है ना वो सेलेक्ट कर दिए। अब सबसे ऊपर जाइएगा, यहाँ सबमिट टू साइट कंसल्टेंट दिया हुआ है, इसको हम सबमिट कर देंगे। देखिए जैसे हम सबमिट करेंगे इसके बाद हमारे पास आएगा वर्क ऑर्डर सेलेक्ट करने के लिए। अब क्या बोल रहा है, Compliance PF चालान, देखो यहाँ पे दिया है PF challan NSSR with the part ABCD wise summary PF compliance electronics and challan and PF, मतलब आप श्योर हो, ओके ओके, आप ओके कर दिए। और एक चीज मैं आपको खास यहाँ पे बताने वाला हूँ कि जो भी वर्क ऑर्डर रहेगा आप उसको पूरा सेलेक्ट कर लीजिएगा, क्योंकि क्या पता कौन से महीने का कब हमें उस महीने में बिल करना पड़ा। अगर आप वर्क ऑर्डर सेलेक्ट कर लिए हैं तो बिल करो या ना करो कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर अगर आप सेलेक्ट नहीं किए हैं और बिल फिर आप उसको नहीं कर सकते उस महीने में पर्टिकुलर उस मंथ में, तो इसलिए आप सेलेक्ट कर लीजिए कि जितने भी वर्क ऑर्डर हो, है ना, क्योंकि कुछ जाना नहीं हमारा उसमें अगर सेलेक्ट कर लेंगे तो। देखिए ये पूरा सबमिट हो रहा है सारा डॉक्यूमेंट्स आपका जो भी एंट्री किए हो, इसलिए थोड़ा सा टाइम लग रहा है। इसमें आप बिल्कुल भी परेशान नहीं होइएगा क्योंकि इसमें टाइम लगता है। आपने जो भी डॉक्यूमेंट्स आपने अपलोड किया है उसमें वो सबमिट होने में टाइम लग रहा है, 2 से 3 मिनट लग सकता है। आप नेटवर्क को स्ट्रॉन्ग नेटवर्क में रहिएगा, है ना, जल्दी हो जाता है उससे। कभी कभी फेल्ड भी हो जाता है, हमें दोबारा फिर से वही एंट्री करना पड़ता है। आइए देखते हैं कि हमारा ये हुआ कि नहीं हुआ।
ये देखिए हमारा ये हो गया, ठीक है। ये अब कैसे पता चला हो गया कि नहीं हो गया, क्योंकि ये एक ऑप्शन हो गया प्रीवियस और नेक्स्ट। तो हम क्या करेंगे, नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करेंगे, कैसे करेंगे देखिए अभी यहाँ पे इतने वर्क ऑर्डर है हमारे, आप ध्यान से देखिएगा इतने वर्क ऑर्डर हैं और मैं सारे वर्क ऑर्डर को सेलेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है। मैं सारे वर्क ऑर्डर को सेलेक्ट कर लिया, इसके बाद मैं नेक्स्ट कर रहा हूँ। देखिए are you sure, okay, मैं श्योर कर दिया, मैं सबमिट करना चाहता हूँ, ठीक है। अब नीचे और आएंगे और देखेंगे क्या है। हमने ये देखिए वर्क ऑर्डर आप जो भी सिलेक्ट किए हैं वो serial number wise work order आ गया। अब इसमें बोल रहे हैं कि प्री करना, प्रीवियस जाना है, हाँ ना, फाइनल सबमिशन करना है कि प्रिंट करना है। मुझे फाइनल सबमिशन करना है, मेरा सब चीज़ ओके है, आप एक बार चेक कर लीजिए। यहाँ पे दिया हुआ है फाइल व्यू कर सकते हैं आप, ये देखिए जितने भी आप अपलोड किए फाइल व्यू कर सकते हैं आप, सारी चीज़ें हैं, ये आप ऊपर फिलअप किए हैं वो भी ठीक है। तो हमें फाइनल सबमिशन में करना है, मैं फाइनल सबमिशन कर रहा हूँ। Are you sure, scm.ril.com ये साइट है, है ना, आप ईबीज में भी जा कर सकते हैं। तो मैं श्योर हूँ मेरा डेटा सही है और मैं ये सबमिट कर रहा हूँ। देखिए इंटायर सेव्ड सक्सेसफुली, ओके, हमारा ये सक्सेसफुली हो गया IR document, okay. और मैं आपको बताने वाला हूं कि अब इसको कैसे हम देखेंगे कि हमारा ये सक्सेस हो गया और हमने मतलब सारा चीज फिलअप कर दिया, ठीक है। तो हम RCMS में फिर से जाएंगे और Compliance स्टेटस में जाएंगे। Compliance स्टेटस में जाके हम अगस्त का 2020 अगस्त देखेंगे क्या भी है। देखिए यहाँ पे अगस्त 2020 पेंडिंग विथ साइट HR, जिस महीने का मैं नहीं पे किया हूँ, जैसे कि सितंबर का नहीं पे किया हूँ तो पेंडिंग विथ वेंडर लिखा है, लेकिन इसमें लिखा हुआ है पेंडिंग विथ साइट HR, 21 अक्टूबर को मैंने ये पे कर दिया है, ठीक है। ये हमें ऐसा चेक करना है, ठीक है। हमारा ये फिलअप हो गया है और मैं आशा करता हूँ कि काफ़ी अच्छे से आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको किसी भी प्रकार से डाउट जाता है तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए ताकि दूसरे लोगों को भी ये हेल्प पे मिल सके, क्योंकि बहुत कम लोगों को ये पता रहता है कि कैसे IR का हम अपलोड करते हैं, परेशान रहते हैं, इससे पूछते हैं उससे पूछते हैं, हेल्प करने वाला कोई नहीं रहता। तो इससे आपको आसानी से हेल्प मिल जाएगी। और मेरा यही इंटेंशन है कि सबको सबकी हेल्प हो, सबसे ये बने, जिससे कि कोई प्रॉब्लम में ना आए। Thank you watching for video. और आप प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और हमें बहुत सारा प्यार दीजिए। Thank you.